देखो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको इंडिया के स्टार प्लेयर केएल राहुल, सूर्य कुमार यादव और विराट कोहली के कुछ इंटरेस्टिंग स्टेट्स बताने वाला हूं और साथ ही दोस्तों मैं आपको पाकिस्तान के प्लेयर के बारे में कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाला हूं जिनकी मदद से आप अच्छी टीम बना सकते हो। तो जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा और साथ ही दोस्तों आपके लिए इस वीडियो में एक खास मौका जिसमें आप जीत सकते हो आईफोन 14, वो भी बिल्कुल फ्री कॉन्टेस्ट खेल के। तो जानने के लिए वीडियो पूरा याद से देख लीजिएगा। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के बीच होने वाले ICC men's T twenty world cup के मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा Melbourne Cricket Ground के ऊपर 23 October को दोपहर को एक बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा इंडियन टाइम के अनुसार। सबसे पहली बात दोस्तों, अभी तक अगर आपने हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो याद से ज्वाइन कर लीजिए। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, आप लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। वहीं दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक याद से कर दीजिएगा। अब दोस्तों हम वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं और हम बात कर लेते हैं वेन्यू स्टेट्स के बारे में। देखो दोस्तों, आपको पता है कि ये मैच खेला जाएगा Melbourne Cricket Ground के ऊपर और ये मैच इंडियन टाइम के अनुसार दोपहर को एक बज के तीस मिनट पे स्टार्ट होगा। लेकिन दोस्तों ये मैच Melbourne टाइम के अनुसार शाम को सात बजे स्टार्ट होगा, यानी सेकंड इनिंग के अंदर यहाँ पे आपको ड्यू भी देखने को मिल सकती है और थोड़ा वेदर फोरकास्ट भी ऐसा कहता है कि थोड़ी बहुत बारिश भी आ सकती है। तो हाई चांस ये लग रहे हैं कि जो टीम टॉस जीतेगी वो बॉलिंग चूज कर सकती है। ये कहने के पीछे मेरा एक लॉजिक और भी है, क्योंकि जो Melbourne का ग्राउंड है, इस ग्राउंड के ऊपर अब तक टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के चौदह मैच खेले गए हैं, जिसमें पहले बैटिंग करने वाली टीम ने पाँच और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने नौ मैच जीते हैं। यानी दोस्तों कहीं ना कहीं सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम का पलड़ा भारी रह सकता है। और वैसे भी ये मैच Melbourne के टाइम के अनुसार सात बजे स्टार्ट होगा, तो थोड़ा बहुत ओस भी आ सकता है। अब इन चौदह मैचों के अंदर फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ इकतालीस रन है। इन चौदह मैचों में हाईएस्ट स्कोर इंडिया का है एक सौ इक्यासी रन तीन विकेट पे, और लोवेस्ट स्कोर भी इंडिया का है चौहत्तर रन दस विकेट पे। यानी दोस्तों इंडिया की टीम ने इस ग्राउंड के ऊपर काफी क्रिकेट खेला है, तो इंडिया को बेनिफिट रह सकता है। इन चौदह मैचों में अगर हम बात करें स्कोर पैटर्न की, तो एक सौ पचास से नीचे स्कोर नौ बार बना है, एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच में स्कोर तीन बार बना है, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में स्कोर दो बार बना और एक सौ नब्बे प्लस स्कोर एक बार भी नहीं बना है। यानी दोस्तों मैक्सिमम ऑफ टाइम स्कोर एक सौ पचास से नीचे रहा है, उसके बाद स्कोर एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच में रहा है, तो आप एक बैलेंस पिच मान के चल सकते हो। अब दोस्तों अगर हम बात करें इस ग्राउंड पे खेले गए लास्ट के दो मैचेस की, तो यहाँ पे दोस्तों लास्ट के दोनों के दोनों मैच श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए थे, जिसमें एक मैच में श्रीलंका की टीम ने पहले बैटिंग की, एक सौ उनतालीस रन बनाए आठ विकेट पे, ऑस्ट्रेलिया ने एक सौ तैंतालीस रन बना के छह विकेटों से मैच जीत लिया था। अगर दोस्तों उस मैच में हम फास्ट वर्सेस स्पिन की बात करें तो पहली इनिंग में फास्ट बॉलर को चार विकेट, स्पिनर को दो विकेट, दूसरी इनिंग में स्पिनर को दो विकेट और फास्ट बॉलर को एक विकेट मिला था।
वहीं दोस्तों उसके बाद एक और मैच खेला गया था जिसके अंदर ऑस्ट्रेलिया की टीम ने पहले बैटिंग की, एक सौ चौवन रन बनाए छह विकेट पे और श्रीलंका ने एक सौ पचपन रन बना के पांच विकेटों से मैच जीत लिया था। अगर दोस्तों उस मैच में हम फास्ट वर्सेस स्पिन की बात करें तो पहली इनिंग में फास्ट बॉलर को पांच विकेट और स्पिनर को एक विकेट और दूसरी इनिंग में फास्ट बॉलर को दो विकेट और स्पिनर को एक विकेट मिला था। अब देखो दोस्तों, अगर आप इन दोनों मैचों को ध्यान से समझोगे तो दोनों के दोनों मैच सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं। आपको एक चीज़ तो ये ध्यान में रखनी है, टॉस जीतने के बाद हाई चांस है टीम बॉलिंग चूज कर सकती है। दोनों मैचों के अंदर फर्स्ट इनिंग के अंदर थोड़े से ज़्यादा विकेट गिरे हैं as compare to second inning, ये चीज़ ध्यान में रखनी है। और दोनों मैचों में आप फर्स्ट इनिंग का स्कोर देख लीजिए, एक सौ उनतालीस रन और एक सौ चौवन रन, यानी दोस्तों आप मान के चल सकते हो कि पहली इनिंग में बॉलर को थोड़ी बहुत मदद ज़्यादा मिल सकती है। सेकंड इनिंग में अगर ड्यू आती है तो बैटिंग करना आसान हो सकता है। अभी के रिकॉर्ड के बेसिस पे पिच ये कहती है, लेकिन दोस्तों एक बार फिर से बता दूं, जो फाइनल Pitch Report आएगी वो मैं आपको Telegram पे प्रोवाइड करूंगा, क्योंकि दोस्तों ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का मैच है और इस मैच के रिगार्डिंग एक स्पेशल पिच तैयार की जाएगी। वो बैटिंग फ्रेंडली होगी, बॉलिंग फ्रेंडली होगी, कैसा होगा वो चीज़ मैं आपको बाद में Telegram पे अपडेट कर दूंगा। अब दोस्तों अगर इन स्टेट्स को हम एक बार फिर से समराइज करें तो 14 में से 9 मैच सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने जीते, तो टॉस जीतने के बाद हाई चांस है बॉलिंग चूज करेगी टीम। उसके बाद दोस्तों पावर प्ले के अंदर हमें बॉल की थोड़ी बहुत मूवमेंट या स्विंग देखने को मिल सकती है, तो इंडिया की तरफ से भुवनेश्वर कुमार, मोहम्मद शमी और अर्शदीप सिंह हाई चांस है पावर प्ले में बॉलिंग करने आ सकते हैं। वहीं दोस्तों पाकिस्तान की तरफ से शाहीन शाह अफरीदी, नसीम शाह और मोहम्मद वसीम जूनियर, या मोहम्मद वसीम जूनियर ना करें तो हरीस रऊफ हाई चांस है पावर प्ले में बॉलिंग करने आ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों रिसेंट रिकॉर्ड के अनुसार सूर्य कुमार यादव कमाल की फॉर्म में चल रहे हैं, विराट कोहली कमाल की फॉर्म में चल रहे हैं और मोहम्मद रिजवान कमाल की फॉर्म में चल रहे हैं। और एक सबसे बड़ी खास बात, पाकिस्तान की तरफ से मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम दोनों राइट हैंडेड बैट्समैन ओपनिंग करने आएंगे, तो इंडिया की टीम हो सकता पावर प्ले में अक्षर पटेल को भी एक आधा ओवर दे दे, तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। फिर भी जो फाइनल Pitch Report आएगी वो मैं आपको Telegram पे प्रोवाइड कर दूंगा और Telegram का लिंक आपको पता है कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, तो आप लिंक पे क्लिक करके Telegram चैनल याद से ज्वाइन कर लीजिएगा। तो दोस्तों कुछ इंटरेस्टिंग स्टेट्स जानने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपको फ्री कॉन्टेस्ट खेल के आईफोन 14 जीतना है तो सबसे पहले आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करना है और My11Circle ऐप को डाउनलोड करना है। और दोस्तों My11Circle ऐप पे इंडिया और पाकिस्तान के मैच में आप जीरो एंट्री फी में कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो और अगर आपकी फर्स्ट रैंक आती है तो आप जीत सकते हो आईफोन 14 एज अ फर्स्ट प्राइज, बिल्कुल फ्री में।
साथ ही दोस्तों My11Circle ऐप पे अगर आप मेगा लीग के अंदर टॉप करते हो तो आप जीत सकते हो ब्रांड न्यू महिंद्रा थार। देखो दोस्तों My11Circle ऐप पे आपको क्यों खेलना है, बहुत से बंदों का सवाल आ सकता है। तो My11Circle ऐप पे आपको सबसे कम कंपटीशन देखने को मिलेगा as compare to other fantasy platform, चाहे आप खुद खेल के कंपेयर कर सकते हो। तो सबसे पहले इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, लिंक पे क्लिक कीजिए, My11Circle ऐप डाउनलोड कीजिए और सबसे पहले आईफोन वाला फ्री कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लीजिए। वहीं दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप अभी हमारे लिंक से डाउनलोड करते हो My11Circle ऐप और फर्स्ट डिपॉजिट करते हो तो आपको मिलेगा पंद्रह सौ रुपये का बोनस। देखो कितने कमाल कमाल के ऑफर है। साथ ही दोस्तों अगर आप डिस्क्रिप्शन के लिंक से My11Circle ऐप डाउनलोड करते हो और यहाँ पे दोस्तों आप फर्स्ट डिपॉजिट करते हो तो आपको मिलेगा ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश, या फिर दोस्तों आप हमारा coupon code YT2022 भी यूज कर सकते हो, इसमें भी आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलने वाला है। तो जल्दी कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, लिंक पे क्लिक कीजिए, My11Circle ऐप डाउनलोड कीजिए और खेलना स्टार्ट कीजिए। देखो दोस्तों Playing XI देखेंगे दोनों टीमों का और प्लेयर कंपैरिजन करेंगे, लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं इंडिया और पाकिस्तान के बीच खेले गए लास्ट के तीन हेड टू हेड मैच के रिकॉर्ड के बारे में। देखो दोस्तों एशिया कप का जो पहला मैच था इंडिया और पाकिस्तान का, जिसके अंदर पाकिस्तान की टीम ने पहले बैटिंग की, एक सौ सैंतालीस रन बनाए, इंडिया ने एक सौ अड़तालीस रन बना के पांच विकेटों से वो मैच जीत लिया था, जिसके अंदर प्लेयर ऑफ द मैच थे हार्दिक पांड्या, जिन्होंने तीन विकेट लिए थे और तैंतीस रन बनाए थे। उसके बाद भुवनेश्वर कुमार ने चार विकेट, अर्शदीप सिंह को दो विकेट, रोहित शर्मा ने बारह run, Lokesh Rahul zero run, Virat Kohli पैंतीस रन, रविंद्र जडेजा पैंतीस रन और सूर्य कुमार यादव ने अठारह रन बनाए थे इंडिया की तरफ से। वहीं दोस्तों इस मैच में पाकिस्तान की तरफ से मोहम्मद नवाज को तीन विकेट, नसीम शाह को दो विकेट, मोहम्मद रिजवान ने तैंतालीस रन, इफ्तिकार अहमद अट्ठाईस रन और बाबर आजम ने दस रन बनाए थे। तो ये मैच इंडिया जीत गई थी, जिसके अंदर स्टार प्लेयर थे हार्दिक पांड्या और भुवनेश्वर कुमार, अर्शदीप सिंह, उसके बाद कोहली, जडेजा इंडिया की तरफ से। दूसरा मैच दोस्तों इसी एशिया कप के अंदर हुआ था, जिसके अंदर इंडिया की टीम ने पहले बैटिंग की, एक सौ इक्यासी रन बनाए सात विकेट पे, पाकिस्तान ने एक सौ बयासी रन बना के पांच विकेटों से मैच जीत लिया, जिसके अंदर प्लेयर ऑफ द मैच थे मोहम्मद नवाज। उस मैच में दोस्तों अगर हम बात करें इंडिया की तरफ से, उस मैच में दोस्तों अगर हम बात करें इंडिया की तरफ से तो रोहित शर्मा ने अट्ठाईस रन बनाए थे, केएल राहुल ने भी अट्ठाईस रन बनाए थे, विराट कोहली साठ, सूर्य कुमार यादव तेरह, हार्दिक पांड्या जीरो रन एक विकेट, भुवनेश्वर कुमार एक विकेट, अर्शदीप सिंह और यूजी चहल को एक एक विकेट मिला था। वहीं दोस्तों इस मैच में पाकिस्तान की तरफ से मोहम्मद रिजवान ने इकहत्तर रन, बाबर आजम चौदह, मोहम्मद नवाज बयालीस रन एक विकेट, शादाब खान को दो विकेट, हैरिस रऊफ को एक विकेट और नसीम शाह को एक विकेट मिला था। अब देखो दोस्तों इस मैच में पाकिस्तान ने पहले बैटिंग की तो इंडिया जीत गई, इस मैच में इंडिया ने पहले बैटिंग की तो पाकिस्तान जीत गई। अब दोस्तों लास्ट ईयर जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था दो हज़ार इक्कीस के अंदर, उसमें भी इंडिया और पाकिस्तान की टीम ने एक मैच खेला था। उस मैच में इंडिया की टीम टॉस हार गई थी तो पहले बैटिंग करनी पड़ी, एक सौ इक्यावन रन बनाए सात विकेट पे, पाकिस्तान ने एक सौ बावन रन बना के दस विकेटों से मैच जीत लिया था, जिसके अंदर प्लेयर ऑफ द मैच थे शाहीन शाह अफरीदी।
अगर दोस्तों इस मैच में हम इंडिया की तरफ से बात करें तो राहुल ने तीन रन, रोहित ने जीरो, विराट कोहली सत्तावन, सूर्य कुमार यादव ग्यारह और हार्दिक पांड्या ग्यारह। वहीं पाकिस्तान की तरफ से मोहम्मद रिजवान 79, बाबर आजम 68, शाहीन शाह अफरीदी तीन विकेट, शादाब खान एक विकेट और हैरिस राउफ एक को एक विकेट मिला था। यानी दोस्तों लास्ट के जो तीन मैच हुए इंडिया और पाकिस्तान के बीच, इन तीनों मैचों में जिस भी टीम ने टॉस जीता है उसने बॉलिंग चूज की है और जिस भी टीम ने टॉस जीता है उसने मैच भी जीता है और जिस भी टीम ने टॉस जीता है उसके फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करने वाले बॉलर ने कमाल किया है और सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाले बैट्समैन ने कमाल किया है। अब देखो दोस्तों यहाँ से जो ये तीन मैचों का हमने रिकॉर्ड देखा है, इनसे कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें निकल के आ रही है। सबसे पहली बात, विराट कोहली काफ़ी अच्छे रिकॉर्ड कैरी करते हैं पाकिस्तान के खिलाफ। विराट कोहली के रिकॉर्ड पाकिस्तान के खिलाफ हमेशा ही अच्छे होते हैं। दूसरी बात दोस्तों, लास्ट के तीन मैचों में से दो मैचों के अंदर इंडिया के टॉप ऑर्डर के बैट्समैन लोकेश राहुल और रोहित शर्मा फ्लॉप रहे हैं। एक मैच में नसीम शाह ने राहुल को आउट किया था, एक मैच में शाहीन शाह अफरीदी ने राहुल और रोहित को आउट किया था और नसीम शाह, शाहीन शाह अफरीदी, मोहम्मद नवाज ये सारे प्लेयर खेलने वाले हैं। तो तीन में से दो मैचों के अंदर इंडिया के टॉप ऑर्डर के बैट्समैन कंप्लीटली फ्लॉप रहे हैं और एक मैच के अंदर 28-28 रन बनाए, यानी एवरेज कंट्रीब्यूशन दिया है। उसके बाद दोस्तों सबसे रिस्की फैक्ट क्या है, तो हमें पता है सूर्य कुमार यादव कमाल की फॉर्म में चल रहा है और मैं आपको कतई नहीं कहूंगा कि आप सूर्य कुमार यादव पे रिस्क ले, लेकिन मैं यहाँ पे स्टेट्स बता रहा हूं आपको कि सूर्य कुमार यादव तीनों मैचों के अंदर फ्लॉप रहे हैं। एक मैच में 11 रन, उसके बाद एक मैच में 13 रन और उसके बाद एक मैच में 18 रन। पाकिस्तान के खिलाफ तीनों मैचों में प्लेयर फ्लॉप रहा है। उसके बाद उसके बाद दोस्तों मोहम्मद रिजवान काफी अच्छे रिकॉर्ड कैरी करता है इंडिया के खिलाफ, लेकिन दोस्तों बाबर आजम तीन में से दो मैचों में फ्लॉप रहा है। उसके बाद दोस्तों पाकिस्तान के बॉलर शाहीन शाह अफरीदी, हैरिस राउफ और मोहम्मद नवाज काफी अच्छे रिकॉर्ड कैरी करते हैं और इंडिया के बॉलर भुवनेश्वर कुमार, हार्दिक पांड्या काफी अच्छे रिकॉर्ड कैरी करते हैं एक दूसरे के खिलाफ हेड टू हेड में। अब देखो दोस्तों, जब हम रिस्क लेंगे, जब हम टीम बनाएंगे, तब हम इन हेड टू हेड स्टेट्स का यूज करने वाले हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं probable playing 11 of India with batting order. देखो दोस्तों प्रेडिक्टेड Playing XI है, अगर इस Playing XI में किसी एक या दो प्लेयर का चेंज होगा तो वो चीज़ मैं आपको बाद में Telegram पे अपडेट कर दूंगा। इंडिया की तरफ से आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे केएल राहुल और रोहित शर्मा और तीन नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं विराट कोहली, यानी ये तीन प्लेयर आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हुए दिखेंगे। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की कमान संभालेंगे सूर्य कुमार यादव, हार्दिक पांड्या, दिनेश कार्तिक, अक्षर पटेल और बॉलिंग की कमान संभालेंगे अर्शदीप सिंह, भुवनेश्वर कुमार, यूजी चहल और आर अश्विन में से कोई एक खेल सकता है और मोहम्मद शमी। कुछ और की बॉलिंग हार्दिक पांड्या करेंगे और कुछ और की बॉलिंग अक्षर पटेल कर सकते हैं, यानी इंडिया की टीम छह बॉलिंग ऑप्शन के साथ उतर सकती है।
अब सेफ की बात करें, विराट कोहली सेफ है, पाकिस्तान के खिलाफ अच्छे रिकॉर्ड कैरी कर सकता है। सूर्य कुमार यादव की रिसेंट फॉर्म कमाल की चल रही है, हालांकि पाकिस्तान के खिलाफ रिकॉर्ड खराब है लेकिन रिसेंट फॉर्म कमाल की चल रही है। उसके बाद हार्दिक पांड्या बॉलिंग भी करेगा, बैटिंग भी करेगा, यहाँ से तो ये तीन प्लेयर निकल के आ गए। उसके बाद रोहित और राहुल में से आप किसी एक को मौका देना चाहता हो वो आप दे सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे भुवनेश्वर कुमार, मोहम्मद शमी और अर्शदीप सिंह, ये प्लेयर भी थोड़े सेफ रह सकते हैं। बाकी दोस्तों हाई चांस है ये Playing XI रह सकती है। अगर कोई और इन्फॉर्मेशन आई वो मैं आपको Telegram पे बता दूंगा। और दोस्तों अभी मैं आपको ज़्यादा ग्रैंड लीग के रिस्क के बारे में नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि इस मैच से रिलेटेड एक और वीडियो बनाऊंगा मैं, जिसमें आपको बाकायदा टीम कॉम्बिनेशन बना के दिखाऊंगा। और साथ ही दोस्तों मैं आपको दिखाऊंगा कि हमारे एक चैनल के सब्सक्राइबर ने पैंसठ लाख रुपए भी जीते थे लास्ट इंडिया और पाकिस्तान का जो मैच हुआ था, पहला मैच एशिया कप का, उसके अंदर, उसका भी मैं आपको प्रूफ दिखाऊंगा। तो मैं सोचता हूं कि मैं अभी आपको सेफ ऑप्शन बता दूं, फिर मैं आपको ग्रैंड लीग की जो रिस्क टीम्स बनाएंगे, हम बाकायदा टीम बनाएंगे, उनके अंदर मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन बता दूंगा। बाकी दोस्तों ये Playing XI है, अगर कोई चेंज होगा तो वो चीज़ मैं आपको बाद में Telegram पर अपडेट कर दूंगा। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं probable playing 11 of Pakistan with batting order. देखो दोस्तों प्रिडिक्टेड Playing XI है, अगर इस Playing XI में किसी एक या दो प्लेयर का चेंज होगा तो वो चीज़ मैं आपको बाद में Telegram पे अपडेट कर दूंगा। पाकिस्तान की तरफ से दोस्तों आपको ओपनिंग करते दिखेंगे बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान, और तीन नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं फखर जमान और एस मसूद में से कोई एक। हाई चांस है एस मसूद खेल सकते हैं, लेकिन अगर फखर जमान खेलेंगे तो वो प्लेयर भी टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आ सकते हैं, यानी ये तीन प्लेयर आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हुए दिखेंगे। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की कमान संभाल सकते हैं मोहम्मद नवाज, इफ्तिखार अहमद, शादाब खान और आसिफ अली, और बॉलिंग की कमान संभाल सकते हैं हैरिस राउफ, नसीम शाह, शाहीन शाह अफरीदी और मोहम्मद वसीम जूनियर। ये चार मेन बॉलर हो गए। अगर उसके बाद शादाब खान बॉलिंग कर सकते हैं, मोहम्मद नवाज भी बॉलिंग कर सकते हैं, यानी पाकिस्तान की टीम भी छह बॉलिंग ऑप्शन के साथ उतरने वाली है। अब सेफ ऑप्शन आपको पता, मोहम्मद रिजवान सेफ है, मोहम्मद नवाज सेफ है, हैरिस राउफ सेफ है, शाहीन शाह अफरीदी सेफ है, मोहम्मद वसीम जूनियर सेफ रह सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपके लिए बाबर आजम भी थोड़ा बहुत सेफ रह सकते हैं, यानी ये सेफ ऑप्शन है। बाकी दोस्तों कोई और इन्फॉर्मेशन आई हो मैं आपको Telegram पे अपडेट कर दूंगा। अब दोस्तों हम करते हैं प्लेयर कंपैरिजन। देखो दोस्तों प्लेयर कंपैरिजन करेंगे सेक्शन वाइज। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन के बारे में। विकेट कीपर में दोस्तों हमारे पास इंडिया की तरफ से ऋषभ पंत है, शायद ये मैच नहीं खेलेंगे। दिनेश कार्तिक छह सात नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं, उनतीस पॉइंट बाईस के एवरेज से छप्पन मैच खेले हैं। मोहम्मद रिजवान ओपनिंग कर सकते हैं, तिहत्तर मैचों में चौबीस सौ साठ रन बनाए, बावन पॉइंट चौंतीस के एवरेज से, और सबसे कमाल की फॉर्म में चल रहे हैं प्लेयर। सबसे सेफ ऑप्शन मोहम्मद रिजवान है। उसके बाद अगर इंडिया की टीम पहले बैटिंग करती है तो आप दिनेश कार्तिक के साथ भी जा सकते हो विद मोहम्मद रिजवान, इन दोनों कॉम्बो के साथ भी जा सकते हो, लेकिन सेफ ऑप्शन आपके लिए मोहम्मद रिजवान ही रहने वाला है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं बैट्समैन के बारे में। बैट्समैन दोस्तों हमारे पास इंडिया की तरफ से रोहित शर्मा ओपनिंग करते हैं, इकतीस पॉइंट चार के एवरेज से एक सौ बयालीस मैच खेले, सैंतीस सौ सैंतीस रन बनाए। के एल राहुल छियासठ मैचों में इक्कीस सौ सैंतीस रन बनाए, उनतालीस पॉइंट सत्तावन के एवरेज से ओपनिंग करने आते हैं। विराट कोहली तीन नंबर पर बैटिंग करने आते हैं, एक सौ नौ मैचों में सैंतीस सौ बारह रन बनाए, पचास पॉइंट पचासी के एवरेज से। सूर्य कुमार यादव चार नंबर पर बैटिंग करने आते हैं, चौंतीस मैचों में एक हज़ार पैंतालीस रन बनाए। वहीं दोस्तों हमारे पास पाकिस्तान की तरफ से बाबर आजम ओपनिंग करते हैं, बानवे मैचों में बत्तीस सौ इकतीस रन बनाए, तैंतालीस पॉइंट छियासठ के एवरेज से।
फखर जमान तीन नंबर पर बैटिंग करने आ सकते हैं, या फिर एस मसूद खेलेगा वो भी तीन पे बैटिंग करने आ सकता है। आसिफ अली पाँच या छह नंबर पर बैटिंग करने आ सकते हैं। चौवन मैचों में पाँच सौ बयालीस रन बनाए, पंद्रह पॉइंट उनचास एवरेज से। खुशदिल शाह दोस्तों अगर खेलेंगे तो छः सात नंबर पर बैटिंग करने आएंगे और हैदर अली दोस्तों पाँच या चार नंबर पर बैटिंग करने आ सकते हैं। अब सेफ ऑप्शन की बात करें, देखो दोस्तों यहाँ पे विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, के एल राहुल तीनों सेफ दिख रहे हैं, स्टार प्लेयर है। रोहित का क्या है, Rohit hit, hit and miss player है, आएगा मारने की कोशिश करेगा, अगर लग गए शॉट तो रन बना देगा, नहीं आउट हो जाएगा। Rohit hit and miss player है, ये तीनों प्लेयर आपके लिए सेफ रह सकते हैं। पाकिस्तान की तरफ से आप बाबर आजम के साथ जा सकते हो, फखर जमान के साथ जा सकते हो। अगर आप ग्रैंड लीग में रिस्क लो उस केस के अंदर आप कुछ टीमों के अंदर अगर आप रिस्क लो तो इंडिया के टॉप ऑर्डर के साथ रिस्क ले सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करने वाला है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं ऑलराउंडर के बारे में। ऑलराउंडर में दोस्तों हमारे पास इंडिया की तरफ से Hardik Pandya right arm medium bowling करते हैं, तिहत्तर मैचों में नाइन एट नाइन रन बनाए और चौवन विकेट लिए। Axar Patel left arm orthodox bowling करते हैं, बत्तीस मैचों में एक सौ बासठ रन बनाए और इकतीस विकेट लिए। दीपक हुड्डा शायद ये मैच नहीं खेलेंगे क्योंकि दीपक हुड्डा को पहले प्रैक्टिस मैच भी नहीं खिलवाया गया था और आर अश्विन के ऊपर अभी तक शॉर्ट ही है नहीं। R Ashwin right arm off break bowling करते हैं, उनसठ मैचों के अंदर एक सौ तिरसठ रन बनाए और छियासठ विकेट लिए और अश्विन को शायद मौका दे भी देती। उसके बाद दोस्तों पाकिस्तान की तरफ से Shadab Khan right arm leg break bowling करते हैं, सत्तर मैचों में तीन सौ अठहत्तर रन बनाए और सतासी विकेट लिए। Mohammad Nawaz left arm orthodox bowling करते हैं, अड़तालीस मैचों में तीन सौ चौवन रन बनाए और चौवालीस विकेट लिए। इफ्तिकार अहमद है, छत्तीस मैचों में पाँच सौ चालीस रन बनाए और तीन विकेट लिए। सेफ ऑप्शन की बात करें, Hardik Pandya first choice, Mohammad Nawaz second choice, उसके बाद आप शादाब खान और अक्षर पटेल के साथ जा सकते हो। एक चीज़ और बता दूं दोस्तों, अक्षर पटेल है ये पावर प्ले में बॉलिंग करने आ सकता है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करता है। पाकिस्तान के दोनों टॉप ऑर्डर के बैट्समैन मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम राइट हैंडेड बैट्समैन है, तो हो सकता है अक्षर पटेल पावर प्ले में विकेट निकाल के ले जाए, ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद दोस्तों अश्विन है, ये कमाल का स्पिनर है, लेकिन विकेट थोड़े कम निकाल रहा है पिछले कुछ टाइम से, ये प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग में इंपॉर्टेंट रह सकता है। अब ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो नवाज को आप सीवीसी ट्राई कर सकते हो, हार्दिक पांड्या को भी सीवीसी ट्राई कर सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करने वाला है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं बॉलिंग के बारे में। बॉलिंग में दोस्तों हमारे पास इंडिया की तरफ से Bhuvneshwar Kumar right arm fast medium bowling करते हैं, 79 मैचों में 85 विकेट लिए। Mohammed Shami right arm fast bowling करते हैं, 17 मैचों में 18 विकेट लिए। Yuzi Chahal right arm leg break bowling करते हैं, 69 मैचों में 85 विकेट लिए। Arshdeep Singh left arm fast medium bowling करते हैं, 13 मैचों में 19 विकेट लिए। और Harshal Patel right arm fast medium bowling करते हैं, 23 मैचों में 26 विकेट लिए। वहीं दोस्तों पाकिस्तान की तरफ से Naseem Shah right arm fast medium bowling करते हैं, 9 मैचों में 11 wicket. Haris Rauf right arm fast 50 मैचों में 64 wicket. Shaheen Shah Afridi left arm fast medium bowler है, 40 मैचों में 47 विकेट। उसके बाद मोहम्मद हसनैन और मोहम्मद वसीम जूनियर दोनों right arm fast medium bowling करते हैं। मोहम्मद हसनैन ने 27 मैचों में 25 विकेट लिए और मोहम्मद वसीम जूनियर ने 20 मैचों में 26 विकेट लिए। अब सेफ ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दोस्तों भुवनेश्वर कुमार सेफ दिख रहे हैं, मोहम्मद शमी, अर्शदीप सिंह, इन दोनों में से आप किसी एक या दोनों के साथ भी जा सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप भुवनेश्वर कुमार को अपनी टीम में ट्राई कर रहे हो तो आप पाकिस्तान के टॉप ऑर्डर के बैट्समैन मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम में से किसी एक को याद से ड्रॉप कीजिएगा, क्योंकि भुवनेश्वर को स्टार्टिंग में ही विकेट मिल जाते हैं अगर मिलने होते हैं। पाकिस्तान की तरफ से शाहीन शाह अफरीदी सेफ है, हैरिस राउफ सेफ है। उसके बाद अगर आप एक आधा और बॉलर चूज करना चाहो तो आप नसीम शाह और मोहम्मद वसीम जूनियर में से किसी को मौका दे सकते हो। मोहम्मद वसीम जूनियर डेथ में बॉलिंग करने आ सकते हैं।
बाकी दोस्तों ग्रैंड लीग में आप ये कर सकते हो, जो टीम पहले बॉलिंग करे उसके आप ज़्यादा बॉलर चूज कर सकते हो, जिनमें से किसी को आप सीवीसी भी ट्राई कर सकते हो। लेकिन पहले बॉलिंग करने वाली टीम की अगर आप ज़्यादा बॉलर ले रहे हो तो उस जो सामने वाली ओपोनेंट टीम है उसके आप टॉप ऑर्डर के बैट्समैन को याद से ड्रॉप कर सकते हो। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं टीम और टिप्स की। देखो दोस्तों यहाँ पे मैंने एक सेफ टीम बनाई है और देखो दोस्तों एक खास बात और बता दूं मैं आपको, ये सेफ टीम है। ग्रैंड लीग की जो भी टीम होगी, रिस्की पिक होगी, जो भी कॉम्बिनेशन होगी, उसकी मैं आपको एक अलग से डिटेल वीडियो बनाऊंगा और वो कमाल की वीडियो होने वाली है, तो वो वीडियो आप याद से देख लीजिएगा। इस टीम में मैंने विकेट कीपर में लिया है मोहम्मद रिजवान को, बैटिंग में लिया सूर्य कुमार यादव, बाबर आजम, के एल राहुल और विराट कोहली को। ऑलराउंडर में लिया हार्दिक पांड्या और मोहम्मद नवाज को, बॉलिंग में लिया शाहीन शाह अफरीदी, मोहम्मद शमी और हैरिस राउफ को। देखो दोस्तों यहाँ पे आप भुवनेश्वर कुमार को, यहाँ पे मैंने 10 प्लेयर चूज किए, 11 प्लेयर आप पे भुवनेश्वर कुमार, अर्शदीप सिंह में किसी को मौका दे सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करने वाला। मैं शायद भुवनेश्वर कुमार के साथ भी चला जाऊँ। अगर यहाँ पे एक चीज़ और बताऊँ, मैंने यहाँ पे पाकिस्तान के सिर्फ दोनों टॉप ऑर्डर के बैट्समैन लिए। अगर आपको लगता है पाकिस्तान के टॉप ऑर्डर के बैट्समैन फ्लॉप होंगे, उस केस के अंदर यहाँ पे आप शादाब खान को मौका दे सकते हो, फ़खर जमान या शान मसूद के लिए उसमें से किसी को मौका दे सकते हो, अगर हैदर अली खेले तो उसको मौका दे सकते हो, तो ये चेंज कर सकते हो। बाकी दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें, देखो दोस्तों हार्दिक पांड्या सेफ है, मोहम्मद नवाज सेफ है, विराट कोहली सेफ है, उसके बाद मोहम्मद रिजवान सेफ है और सूर्य कुमार यादव सेफ है। ये पांच बंदे सेफ दिख रहे हैं। ग्रैंड लीग की रिस्क की बात करें तो शाहीन शाह अफरीदी हो गया, मोहम्मद शमी हो गया, हैरिस राउफ हो गया, ये कुछ हो सकते हैं। बाकी दोस्तों सेफ टीम है मैंने आपको दिखाने के लिए बनाई है। बाकी दोस्तों एक डिटेल वीडियो और आएगी जिसके अंदर हम ग्रैंड लीग की 15-20 टीमें बनाएंगे, अलग अलग कॉम्बिनेशन बनाएंगे, अलग अलग लॉजिक लगा के, तो वो वीडियो आप याद से देख लीजिएगा। वहीं दोस्तों My11Circle App को डाउनलोड नहीं किया तो याद से डाउनलोड कर लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा। My11Circle App पे दोस्तों आप इस मैच के अंदर फ्री कॉन्टेस्ट खेल के आईफोन 14 जीत सकते हो फर्स्ट प्राइज। और साथ ही दोस्तों अगर आप मेगा लीग जीतते हो तो आपको मिलेगी ब्रांड न्यू महिंद्रा थार। और अगर दोस्तों आप अभी हमारे लिंक से डाउनलोड करते हो, फर्स्ट डिपॉजिट करते हो तो आपको मिलेगा 20% extra cash on your first deposit. या फिर दोस्तों आप हमारा coupon code YT2022 use कर सकते हो, इसमें भी आपको 20% एक्स्ट्रा कैश मिलेगा। तो जल्दी कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, लिंक पे क्लिक कीजिए, My11Circle App डाउनलोड कीजिए और खेलना स्टार्ट कीजिए। तो दोस्तों ये थी मेरी तरफ से पाकिस्तान और इंडिया के बीच होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के मैच की Match Prediction, Pitch Report और Playing XI। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। This game is financially risky and habit forming, please play responsibly.